हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, और अगर नहीं तो आज के वीडियो को देखने के बाद आप अच्छे ज़रूर हो जाएंगे, क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बोरिंग तुरई की एक इंटरेस्टिंग सब्जी जो बनती है एकदम नए तरीके से, बहुत ही आसानी से, वो भी इतनी टेस्टी बिना प्याज लहसुन के कि अगर आपने एक बार खाया तो आपको मजा आ जाएगा। तो देर किस बात की है, करते हैं शुरू से शुरू। तो रेसिपी की शुरुआत करने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले तुरई। तो ये है मेरे पास करीब 250 ग्राम तुरई। तो सबसे पहले हम इस तुरई को इस तरह से कट करेंगे और इसे एक पीलर की हेल्प से छील लेंगे। तो हम इसका पतला पतला छिलका इस तरह से उतार लेंगे। आप चाहें तो बिना छिलका उतारे भी इस रेसिपी में तुरई को यूज़ कर सकते हैं, पर छिलका उतारने पर तुरई का टेस्ट बेटर आता है, इसलिए मैं इसमें तुरई को छील कर यूज़ कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कि हमारी तुरई इस तरह से छिलके तैयार है। तो बाकी तुरई को भी इसी तरह से छील लेंगे और अच्छी तरह से हम धो लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी तुरई रेडी है। तो बस अगले स्टेप के लिए हम इसे कट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे बीच में से इस तरह से डिवाइड करेंगे दो पार्ट्स में और इसे करीब एक एक इंच के पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा छोटा भी कट कर सकते हैं, लेकिन सब्जी में थोड़े बड़े पीस दिखते हैं तो अच्छे लगते हैं। तो हमारी सब्जी कट कर रेडी हो चुकी है। तो अब अगले स्टेप के लिए हम रखेंगे गैस पर प्रेशर कुकर और इसमें डालेंगे दो से तीन टेबलस्पून कोई सा भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं और इसे गर्म कर लेंगे। अब इस गर्मा गर्म तेल में डालेंगे आठ से दस कड़ी पत्ता। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो ज़रूर डालेगा। साथ ही डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और दो से तीन चुटकी हम डालेंगे इसमें हींग। हींग डालने से टेस्ट भी बेटर आता है और फ्लेवर भी बढ़ जाता है सब्जी का। इसी के साथ इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक एक चम्मच। एक हरी मिर्च को मैं डाल रही हूँ रफली चॉप करके, सिर्फ फ्लेवर के लिए, आप ज़्यादा डाल सकते हैं अगर तीखा पसंद हो। और साथ ही एक बड़े साइज़ का हम टमाटर यूज़ कर रहे हैं एकदम बारीक बारीक काट के, क्योंकि हल्की सी खटास अच्छी लगती है। साथ ही डालेंगे हम नमक स्वाद अनुसार और सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे कुछ रेगुलर मसाले, जैसे चौथाई छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। हम डालेंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। आप सादी वाली मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं जो आपके घर में है। बस सारी चीज़ों को मिक्स करके हम मसाले को पका लेंगे और आप देखेंगे कुछ ही सेकंड में आपका मसाला पक के रेडी हो जाएगा और ये तेल छोड़ देगा। आप देख सकते हैं मसाला फटाफट से बनकर तैयार हो चुका है। तो बस अब क्या करना है, अब हमें इसमें डालनी है तुरई जो हमने पहले से ही कट करके रखी हुई है। और साथ ही इसमें हम डालेंगे मूंग की धुली वाली दाल। ये है तीन टेबलस्पून धुली हुई दाल।
इसे हम धोकर इस रेसिपी में यूज़ करेंगे। इसे सब्जी का टेस्ट भी बेटर आता है और ग्रेवी का टेक्सचर भी बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो इसे तीन से चार चम्मच ज़रूर डालेगा। तो बस हमने तुरई के बाद इसे धोकर इस रेसिपी में डाल दिया है। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके कुछ सेकेंड के लिए भून लेंगे ताकि सारे फ्लेवर्स आपस में मिल जाएं। अब हम इसमें डाल रहे हैं करीब आधा कप पानी। इस रेसिपी में आपको पानी का थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि तुरई ऑलरेडी पानी छोड़ती है जब कुक होती है, और क्योंकि हम इस सब्जी को प्रेशर कुकर में पका रहे हैं तो तुरई थोड़ा ज़्यादा पानी छोड़ेगी, तो इसलिए पानी को थोड़ा सा आपको देख के डालना है ताकि हमारी दाल भी पक जाए और सब्जी का टेक्सचर भी पतला ना हो। तो बस अब हम प्रेशर कुकर को कर देंगे बंद और इसे हम मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः सीटी आने तक पका लेंगे और तब चेक करेंगे जब प्रेशर पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा। तो गर्मा गर्म धुआंधार सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, अगर आपके पास हो तो ज़रूर डालिएगा, अदरवाइज आप बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं बढ़िया सब्जी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो इसे करेंगे हम सर्व। तो सर्व करने से पहले एक फाइनल टच हम और देंगे और इसमें हम डालेंगे श्रद्धा अनुसार देसी घी। जी हाँ, इसमें हम देसी घी ज़रूर ऐड करेंगे एंड में, क्योंकि इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों बढ़ जाता है। तो बस हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आप पराठे, चपाती या राइस किसी के साथ भी सर्व कीजिए, आपको ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो इसे ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।